दर्शकों, रविवार के उपाय कुछ इस प्रकार हैं कि रविवार को क्या खाकर जाना चाहिए। रविवार को घी अथवा दलिया खाकर यात्रा करनी चाहिए। रविवार को कार्य की सफलता के लिए पान खाकर घर से निकलना चाहिए। सोमवार को आप दर्पण में अपना चेहरा देखकर कार्य के लिए जाएं। रविवार को कौन सी दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए? दक्षिण दिशा की यात्रा की मनाही होती है या फिर सावधानी पूर्वक इस दिशा में यात्रा करने की सलाह दी जाती है। वास्तु के अनुसार शुक्रवार रविवार के दिन पश्चिम दिशा और दक्षिण पश्चिम कोण में दिशाशूल माना जाता है। इन दिनों तीन बताई गई दिशाओं में यात्रा करने से बचना चाहिए। रविवार के दिन क्या नहीं करना चाहिए? ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रविवार को नमक खाने से स्वास्थ्य पर खराब असर पड़ता है। ऐसा करने से व्यक्ति के हर कार्यों में बाधा आने लगती है। यही नहीं, इस शाम को भोजन सूर्यास्त से पहले कर लेना भी जरूरी माना गया है। रविवार का व्रत रखने से क्या फ़ायदा है? रविवार के दिन भगवान सूर्यदेव की पूजा की जाती है और बहुत से लोग इस दिन व्रत भी रख सकते हैं। रविवार का व्रत रखने से समस्त शारीरिक कष्टों से मुक्ति मिलती है, व्यक्ति असीम सुखों के प्राप्त करता है। ज्योतिष में सूर्यदेव को नवग्रहों का राजा कहा जाता है, इसलिए नवग्रहों की शांति के लिए भी सूर्यदेव की उपासना की जाती है। रविवार के व्रत में शाम को क्या खाना चाहिए, व्रत में क्या खाएं और क्या ना खाएं। रविवार के व्रत में गुड़ के साथ गेहूं की रोटी अथवा दलिया खाने का विधान है। इस व्रत में नमक का सेवन बिल्कुल नहीं किया जा सकता। ऐसे में इस खाने पीने में नमक न डालें और न ही किसी माध्यम से इसे ग्रहण करें। रविवार को सूर्य पूजा कैसे करें? रविवार पूजा विधि: सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं और स्नान कर साफ कपड़े धारण करें। गणेश जी का ध्यान करें। तांबे के लोटे में जल, लाल पुष्प, लाल रोली, अक्षत और काला तिल मिल मिलाकर उगते हुए सूर्य को अर्घ दें। अर्घ देते समय सूर्य मंत्र या गायत्री मंत्र का उच्चारण करें। रविवार के दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए? रविवार को क्या नहीं खरीदना चाहिए? ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रविवार के दिन आपको कुछ चीज़ों की खरीदारी से बचना चाहिए, क्योंकि यह अशुभ माना जाता है। आपको आर्थिक आर्थिक हानि हो सकती है। सूर्य दोष का सामना करने से बचने के लिए रविवार के दिन घर के निर्माण के सम, सामान और बागवानी के सामान खरीदने से बचना चाहिए। रविवार के दिन कौन सा टोटका करना चाहिए? रविवार के दिन स्नान ध्यान करने के बाद जल में रोली मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ दें। इस समय ओम वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कुंडली में सूर्य बलि होता है।
रविवार के दिन प्रातः काल में मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं। रविवार को क्या दान करना चाहिए? शास्त्रों के अनुसार रविवार के दिन श्रद्धा अनुसार गरीबों को फल, कपड़े और भोजन में संबंधित चीज़ों का दान करना चाहिए। ऐसा करने से असहाय लोगों को उनकी दुआएं प्राप्त होती हैं। इसके अलावा रविवार के दिन चावल, दूध और गुड़ का दान कर सकते हैं। इन चीज़ों का दान करना उत्तम माना गया है। सूर्य को अर्घ देते समय कौन से मंत्र बोलना चाहिए? मंत्र के साथ अर्घ देने से पूजा का लाभ शीघ्र मिलता है। भगवान सूर्य को जल देते समय ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करें। इसके अलावा ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं, फलदायी होता है। सूर्य को जल देते समय अपना मुंह पूर्व दिशा की तरफ रखें। मंत्रों का राजा कौन सा मंत्र है? अन्य सभी मंत्रों की उत्पत्ति भी गायत्री के गर्भ से हुई है, इसलिए गायत्री मंत्र को सभी मंत्रों का राजा और गुरु मंत्र कहा गया है। वेदों में तो यहाँ तक कहा गया है कि गायत्री मंत्र की साधना करने से सभी मंत्रों के जपने का लाभ स्वतः ही मिल जाता है। ब्रह्म ऋषि विश्वामित्र जी को गायत्री का प्रथम ऋषि कहा जाता है। तो दर्शकों, ये रहे रविवार के कुछ उपाय। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो आप ज़रूर एक सकारात्मक कमेंट करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे।